एक युवक अपने पिता के पास जाता है, कहता है, पिताजी मैं कंफ्यूज्ड हूं, मुझे सच बताओ क्या है। आप कहते हो भगवान ने हमें पैदा किया, मां कहती है हमारे पूर्वज बंदर थे, और भाई सच क्या है बताओ क्या है। तो पिता ने बोला, बेटा हम दोनों ही सच बोल रहे हैं, मैं अपने परिवार की बात कर रहा हूं, वो अपने परिवार की बात कर रही है। <laughs> चलिए, सच तो यह है कि आज का प्रोग्राम के दो एजेंडा हैं, objectives, will power and skill power, that's one. और दूसरा हमारा जो कोट है ट्रेडमार्क, जीतने वाले कोई अलग काम नहीं करते, हर काम अलग ढंग से करते हैं। कैसे करते हैं साहब? एक चैंपियन बॉक्सर ने कहा था कि जिंदगी में सफल होने के लिए हमको दो चीज चाहिए, हमको काबिलियत भी चाहिए और इरादा भी चाहिए। इसका मतलब यह है we need skill and we need will, दोनों चाहिए। विल और स्किल एक के बिना दूसरा अधूरा है, इनकम्प्लीट। तो इसलिए सफल होने के लिए हमको दोनों चीज चाहिए। अब बात यह है, दोनों चीज चाहिए तो जरूर, लेकिन उस चैंपियन ने एक और बात कही कि विल की अहमियत स्किल से थोड़ी ज्यादा होती है साहब। विल की अहमियत स्किल से ज्यादा होती है। कैसे? कहता है कि जब मैं चैंपियनशिप बाउट लड़ रहा था और मेरे अपोनेंट ने मुझे मार के गिरा दिया और मैं रिंग में लेटा हुआ था, रेफरी काउंट कर रहा था वन टू थ्री फोर, और बोले जब मैं वहां लेटा हुआ था उस टाइम मेरे स्किल ने मुझे नहीं उठाया। क्या स्किल? उसने ऑलरेडी मुझे मार के गिरा दिया। It was not my skill, it was my will. मेरी विल जो मुझे बार बार कह रही थी, एक बारी फिर से खड़े हो जाओ, एक बारी फिर से खड़े हो जाओ, एक बारी फिर से उठ जाओ, एक बारी get up one more time, get up one more time, get up one more time. He said it was my will, not my skill that picked me up. Are you with me? Hello? बोले साहब उस टाइम विल ने उठाया मुझे, स्किल ने नहीं उठाया मुझे। बात यह है, दुनिया में मार्शल आर्ट के लेजेंड कौन थे बताइए? Bruce Lee.
सब तकरीबन सभी ने ब्रूस ली का नाम लिया यहां पे। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप लोगों में से कितने लोग ऐसे हैं जिनको ये मालूम है? साहब, मैंने नई किताब लिखी है यू कैन अचीव मोर, जो अभी आठ हफ्ते पहले लंदन में लॉन्च हुई, कनाडा में लॉन्च हुई, और with God's grace it has been well received. But उसमें मैंने अपनी नई किताब में ब्रूस ली की कहानी लिखी है, क्योंकि रिसर्च कर रहा था मैं। और आप लोगों में से कितने लोगों को मालूम है कि ब्रूस ली की एक टांग दूसरी टांग से एक इंच छोटी थी? वन इंच, वन इंच। साहब, एक एम एम का फर्क हो, दो एम एम का फर्क हो, तीन एम एम का फर्क हो, साहब आदमी की अलाइनमेंट टेढ़ी हो जाती है साहब। दो एम एम में, तीन एम एम में एक इंच ब्रूस ली की टांग छोटी थी, एक इंच। और साहब ब्रूस ली की आई साइट माइनस टेन थी। Hello, minus ten, minus ten. Bruce Lee अपने अपोनेंट को बिना लेंसेज के देख नहीं पाता था। और साहब ब्रूस ली डेली डेली पांच हजार पंचेस प्रैक्टिस करता था साहब, five thousand punches per day, per day, per day. और साहब किसी ने ब्रूस से कोई बात पूछी तो ब्रूस ने ली ने उसका जवाब दिया, कहता है मुझे उस इंसान से डर नहीं लगता जिसको दस हजार तरीके आते हों किक कैसे करते हैं, उससे डर नहीं लगता मुझे। कहता है मुझे डर लगता है उससे जिसको सिर्फ एक ही तरीका आता है, लेकिन उसने एक तरीका दस हजार बारी प्रैक्टिस करके आया हो मेरे पास। बोले जिसको दस हजार तरीके आते हैं उससे मैं नहीं डरता साहब, लेकिन जिसको सिर्फ एक तरीका आता है लेकिन उसने एक तरीके का अभ्यास दस हजार बारी किया हो, बोले उससे डर लगता है साहब मुझे। क्या बात है साहब। साहब ये तो ब्रूस ली की बात हुई, सबने नाम सुना हुआ इसका, एक इंच इसकी पांव का फर्क था। अब माइकल फेल्प्स का नाम शायद सभी ने सुना होगा। छत्तीस साल के बाद माइकल फेल्प्स ने मार्क स्पिट्स का रिकॉर्ड तोड़ा और किस चीज के लिए फेमस हो गए माइकल फेल्प्स? स्विमिंग। बीजिंग में आठ गोल्ड मेडल लिए साहब इन्होंने, आठ गोल्ड मेडल। छत्तीस साल के बाद इसने मार्क स्पिट्ज का रिकॉर्ड तोड़ा जिसने सात गोल्ड मेडल लिए थे 1972 में। तो माइकल फेल्प्स का सब नाम जानते हैं किस वजह से कि साहब आठ गोल्ड मेडल जीता, इसने इतिहास बनाया। लेकिन आप लोगों में से कितने लोग ऐसे हैं जो ये जानते हैं कि दो साल पहले बीजिंग से 2008 से पहले माइकल ओलंपिक से पहले माइकल फेल्प्स का हाथ फ्रैक्चर हो गया था साहब। ही फ्रैक्चर्ड हिज हैंड. तो साहब ये डॉक्टर ने इसको बोला कि तुम हम पानी में नहीं उतर सकते, पानी में नहीं उतर सकते। माइकल फेल्प्स और डॉक्टर ने इसको बोला कि भैया तुम्हारा अगर हाथ जुड़ भी जाए तो सवाल यह है कि क्या इसमें दोबारा से वही ताकत आ सकती है या नहीं। अरे तुम अपने मोहल्ले के बच्चों के साथ कंपीट नहीं कर रहे हो, तुम कंपीट कर रहे हो ओलंपिक में। माइकल फेल्प्स दस साल से प्रैक्टिस कर रहा था इस इवेंट के लिए, दस साल से, और अपना सपना टूटते हुए नहीं दे पा रहा, देख पा रहा था। ये तो सपना टूट रहा था उसका। तो साहब शायद अब्दुल कलाम ने एक बात कही, सपने वो नहीं होते जो नींद में आते हैं, सपने वो होते हैं जो नींद नहीं आने देते हैं साहब। और साहब किसी ने बहुत अच्छी बात कही है, भीख मांगो ना उनसे उजालों की जो खुद चाँद तारों के मोहताज हो, भीख मांगो ना उनसे उजालों की, बंद आँखों से कुछ ऐसा काम करो कि आँख खुल जाए आँख वालों की। तो बात ऐसी है, माइकल फेल्प्स ने बोला कि मैं पानी में जाऊँगा सब, और बोला कि मैं हाथ इस्तेमाल नहीं करूँगा, अपना पाँव चलाता रहूँगा साहब। माइकल फेल्प्स ने अपनी प्रैक्टिस जारी रखी। दो साल के बाद बीजिंग में इसने इतिहास बना दिया साहब। आठ गोल्ड मेडल जीत ली इसने। और जब इसने आठ गोल्ड मेडल जीते तो सारी प्रेस वहाँ पे थी। वहाँ पे एक आदमी आ गए प्रेस वाले और बोले कि साहब आठ गोल्ड मेडल जीत लिए, कहता है must be your lucky day, must be your lucky day. तो जब माइकल फेल्प्स ने सुना must be your lucky day, उसको बहुत बुरा लगा साहब। और उस अखबार वाले को बुला के कहता है कि इधर आओ, बताता हूँ लक ने क्या किया मुझे, हाउ लकी आई गॉट। कहता है कि पिछले चार सालों में मैंने दस हजार घंटों की प्रैक्टिस की है, दस हजार घंटों की। और अगर आपका गणित अच्छा है तो इसका मतलब होता है ढाई हजार घंटे हर साल। और बोले अगर आपका गणित और अच्छा होता है तो इसका मतलब होता है आठ घंटे डेली बिना एतवार के। हेलो, बोले आठ घंटे डेली बिना एतवार के, बिना छुट्टी के। और उसने बोला उनको कि भैया एक काम करो, तुम अगले चार साल के लिए आठ घंटे रोजाना पानी में जाके बैठ जाओ, तुम्हारा जिस्म सुकड़ जाएगा, तुम्हारा जिस्म सुकड़ जाएगा। तो पूछता है <laughs> क्या किस्मत ने जिता दिया मुझे? हेलो, बोले क्या किस्मत ने जिता दिया है मुझे? माइकल फेल्प्स ने जवाब दिया, कहता है एथलीट जो ओलंपिक्स में आते हैं पंद्रह साल की ट्रेनिंग करते हैं पंद्रह सेकंड की परफॉर्मेंस के लिए। Are you with me? Hello, सब कहता है कि पंद्रह साल की ट्रेनिंग करके आते हैं पंद्रह सेकंड की परफॉर्मेंस के लिए। जाके पूछो, किस्मत ने दिला दिया उसको। This is will power, not skill power.